दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि UP TGT PGT English 2022 को लेकर हमारी एक सीरीज़ चली हुई है और इस सीरीज़ का नाम भी यही है कि मिशन 2022। और इस सीरीज़ में सबसे पहला टॉपिक जो मैं आपको करा रहा हूँ वो है LITERARYTERMS। और LITERARYTERMS में ऑलरेडी आपको टॉपिक्स कराए जा चुके हैं, जो टॉपिक कराए जा चुके हैं उनकी वीडियोस जो हैं वो आपके यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल पर भी पोस्ट है, तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें क्योंकि उसमें पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है उसकी पीडीएफ भी आप ले सकते हैं टेलीग्राम चैनल से। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम चैनल को और फेसबुक पेज को प्लीज़ ज़रूर लाइक कर दें। इसके साथ साथ दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी रिकॉर्डेड क्लासेस भी अवेलेबल हैं जो कि स्पेशल स्कीम में है, जो अब ख़त्म होने वाली है जल्दी। तो अगर जो आप चाहें तो उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, जिसमें आपको यूपी टीजीटी का कंप्लीट कोर्स मिलेगा, जिसमें फर्स्ट डे से लेके लास्ट डे तक की वीडियोस होंगी और वो आप अपने अकॉर्डिंगली कभी भी देख सकते हैं। कितनी भी वीडियोस 2 3 4 जितनी दिन में देखना चाहें उतनी आप देख सकते हैं और केवल 1000 रुपये में आपको ये प्रोवाइड हो जाएंगी। और इसके साथ साथ जो नोट्स हैं हमारे वन लाइनर नोट्स, वो भी आप अपने घर बैठे मंगा सकते हैं। उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरा नंबर nine seven five six zero double five two double five पर। तो दोस्तों, देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। आज का हमारा टॉपिक है limerick। दोस्तों, ये लिटरेरी टर्म का टॉपिक है हमारा और टॉपिक क्या है, limerick है। अब ये limerick होता क्या है, किसको limerick कहा जाता है? तो सबसे पहले तो आपको यही समझना ज़रूरी है कि limerick होता क्या है। तो limerick जो है वो एक पांच लाइन की पोएम होती है। Limerick is a poem of 5 lines. अब इसमें पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये limerick आया कहाँ से, कहाँ से माना जाता है। limerick ये माना जाता है दोस्तों कि आयरलैंड का एक सिटी था जिसका नाम हुआ करता था लिमरिक, तो वहीं से इसका ओरिजिन माना जाता है। तो ये क्वेश्चन अगर जो आ जाए कि कहाँ से माना जाता है, इसकी उत्पत्ति किस देश से मानी जाती है, तो आयरलैंड से मानी जाती है, जहाँ पे लिमरिक नाम का एक सिटी हुआ करता था। तो उसी सिटी के नाम पर ये limerick वर्ड आया। और वहाँ के लोग ये बताए जाते हैं कि जो लिमरिक सिटी के लोग थे ना, वो फुवर्ड टाइप के लोग थे, रफ टाइप ऑफ पीपल थे, वल्गर ह्यूमर ज़्यादा क्रिएट करते थे, मतलब वल्गैरिटी ज़्यादा फैलाते थे, वो रफ बातें ज़्यादा करते थे। और एक तरह से उनके पास जो टॉपिक रहता था ह्यूमर को क्रिएट करने का, वो एक रफ ह्यूमर को क्रिएट करने का टॉपिक था। और वो क्या था, वो सेक्स था एंड सेंसुअलिटी था। तो उसको लेकर वो बातें क्या करते थे, तो उसी से ये ओरिजिन माना जाता है कि limerick की उत्पत्ति हुई। limerick जो है, मैंने आपको बताया कि एक 5 लाइंस की पोएम होती है। Limerick is a 5 line poem, तो ये 5 लाइंस की पोएम है जो limerick है। इतना क्लियर हुआ? ये क्वेश्चन आ सकता है, how many lines are there in limerick। Her point important है क्योंकि हर पॉइंट क्वेश्चन से जुड़ा हुआ है। और आपको हर पॉइंट को दिमाग में बड़े आसानी से बिठाना है, रटना नहीं है, केवल समझना है चीज़ों को। तो limerick जो है कितने लाइंस की पोएम है? पांच लाइंस की पोएम है limerick. अगर जो आपको ऐसे याद ना है तो limerick को लिमका से तोड़ लो। आप कितनी लिमका पी सकते हो दिन में? पाँच पी सकता हूँ। इतना याद रखना कि मैं पाँच लिमका दिन में पी सकता हूँ, तो limerick याद रह जाएगा कि पाँच लाइंस की कविता है limerick. तो दोस्तों limerick क्या है? ये फाइव लाइंस की पोएम होती है। अगर जो इसकी राइमिंग स्कीम की बात करें तो क्या हो जाएगा? इसकी राइमिंग स्कीम होगी A A B B A, A A B B A, ये इसकी राइमिंग स्कीम होती है। सबसे पहले double A double B A, simple आप ऐसे याद करिए, डबल ए डबल बी और ए, या फिर ए की टू बी की टू, जैसे मैथमेटिक्स में करते हैं ना ए की टू तो ए स्क्वायर टू, इस तरह से आप याद कर सकते हैं, ए की टू बी की टू ए, इस तरह से भी आप, वो अपना तरीका है दोस्तों कैसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है ना। ए ए बी बी ए ऐसे भी याद हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डबल ए डबल बी और ए, इस तरह से भी आप याद कर सकते हैं। तो इसकी राइमिंग स्कीम क्या होती है? इसकी राइमिंग स्कीम होती है double A double B A. इतना क्लियर हुआ। limerick कितने लाइंस की पोएम होती है? पांच लाइंस की पोएम होती है। राइमिंग स्कीम की बात करें तो A A B B A rhyming scheme इसकी होती है। अब इसके बाद इसमें ये बात करना, ये चीज़ पर ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पॉइंट नंबर थ्री है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लाइन नंबर वन टू एंड फाइव याद रख लेना, एक दो पाँच, एक दो पाँच, इतना याद रख लेना। One two five, one two five, one two five आपको याद रखना है, वन टू फाइव। तो लाइन नंबर वन टू फाइव तो राइम टुगेदर करती है, मतलब आपस में राइमिंग करती हैं। Line number one two five, one two five, one two five, इस तरह से आप रिदम बनाना दिमाग में बैठ जाएगा दोस्तों। वन टू फाइव, तो वन टू फाइव क्या है? ये राइम आपस में करती हैं limerick में, ठीक है ना, वन टू फाइव। इसके अलावा line number three and four rhyme together, तीसरी और चौथी राइम आपस में करती है, थ्री एंड फोर, ये तो सिंपल है, सीक्वेंस में है थ्री एंड फोर, केवल आपको दिमाग में बिठाना है one two five, one two five, क्या याद करेंगे आप? वन टू फाइव। तो वन टू फाइव जो है वो राइम टुगेदर है, और इसके साथ नंबर साथ साथ line number three and four rhyme together, line number three और फोर जो है वो भी राइम टुगेदर करती हैं, एक साथ राइम करती हैं। तो इतना क्लियर हुआ। limerick क्या है? limerick फाइव लाइंस की पोएम है। मैं ये कहता हूँ कि अगर तो आपने वीडियो को ढंग से सुन लिया ना, आपको कुछ कहीं रटने रटाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके दिमाग में ऐसे ही बैठ जाएगा। और जब एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो एकदम आपको माइंड में आ जाएगा कि सर ने बताया था कि line number one two five rhyme together, one two five rhyme together, और इसके साथ साथ three and four rhyme together, और कितनी लाइन्स? पाँच लिमका पीनी है, तो it means five lines poem. ये पांच लाइन की पोएम है और इसकी राइमिंग स्कीम क्या है? ए ए बी बी ए, ये इसकी राइमिंग स्कीम है। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो या फिर प्रीवियस वीडियोस जो मैंने आपको कराई हैं वो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी मुझे अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करना। और इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़ जाइए, क्योंकि उस पर हमारी जो प्रीवियस वीडियोस हैं जो यूपी टीजीटी पीजीटी को पढ़ाई हैं वो भी अवेलेबल हैं। और मैं आपसे बार-बार एक बात को रिपीट कर रहा हूँ कि मेरी फोर मैराथन क्लासेस, चार मैराथन क्लास जो मैंने आपके लिए बनाई हैं, चार नहीं बल्कि पांच मैराथन क्लास हैं। और अभी हमारे कोई एस्पिरेंट थे, उनका कमेंट में एक कमेंट आया था कि सर फिगर ऑफ स्पीच को लेके भी बनाओ, तो फिगर ऑफ स्पीच की वेरी स्पेशल वीडियो भी मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, तो सब टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है ना, उनको आप स्टडी कीजिए। तो इतना क्लियर हुआ आपके, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मीटर की। It has anapestic trimeter in lines number one, two and five. जो वन टू फाइव लाइन राइम करती है ना, तो उसमें कौन सा मीटर है? एनापेस्टिक ट्राईमीटर है। कौन सा मीटर है दोस्तों? एनापेस्टिक ट्राईमीटर उसमें है। और इसके बाद बात करें जो it has anapestic diameter, diameter किसमें है? लाइंस थ्री एंड फोर में है, लाइंस थ्री एंड फोर में है। इतना क्लियर हुआ जो एनापेस्टिक ट्राईमीटर और एनापेस्टिक डायमीटर। ट्राईमीटर की बात करें तो दोस्तों इसमें थ्री स्ट्रेस होते हैं। एक लाइन में कितने स्ट्रेस होते हैं? थ्री स्ट्रेस होते हैं। और अगर जो हम एनापेस्टिक डायमीटर की बात करें तो कितने स्ट्रेस होते हैं? दो स्ट्रेस होते हैं। यही एग्जाम में पूछा जाएगा कि how many stress are there in anapestic trimeter, तो your answer will be three stress. और how many stress are there in anapestic diameter, your answer will be two stress. आपका आंसर क्या होगा? Two stress. स्ट्रेस आप जानते हैं जब किसी चीज़ को हम एक स्ट्रेस दे के बोलते हैं, खींच के बोलते हैं किसी भी चीज़ को, तो इसमें ट्राईमीटर में थ्री, ठीक है, और डायमीटर में टू। Is that clear? ये क्लियर है? तो इसमें जो मीटर होता है तो उसमें याद रख लेना one two five, one two five line में कौन सा एनापेस्टिक ट्राईमीटर होता है, और इसके अलावा थ्री एंड फोर लाइन में कौन सा होता है? एनापेस्टिक डायमीटर होता है। ट्राईमीटर में थ्री स्ट्रेसेस होते हैं, डायमीटर में टू स्ट्रेसेस होते हैं। दोस्तों मीटर के क्वेश्चंस एग्जाम में कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी किसी दिन मौका मिला तो आपको मीटर जरूर समझाऊंगा। मीटर समझेंगे, बड़ा मजा आएगा आपको समझने में, बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है मीटर का। और जनरली लोग इसको अवॉइड कर देते हैं, बट आपने देखा होगा मेरी जो प्रीवियस क्लासेस है जो इवन यूट्यूब पर भी पड़ी हुई है, वहाँ पर भी आपको मीटर मिल जाएगा। मैंने पूरा आयम्बिक मीटर को भी पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, अदर मीटर्स को भी एक्सप्लेन किया हुआ है। और आज बात आई एनापेस्टिक ट्राईमीटर और डायमीटर, तो ये भी मैंने आपको ब्रीफ में बताया यहाँ पर कि एनापेस्टिक ट्राईमीटर में कितने स्ट्रेस, थ्री स्ट्रेस, और डायमीटर में टू स्ट्रेस होते हैं। और यहाँ पर वन टू एंड फाइव लाइन में एनापेस्टिक ट्राईमीटर है और इसके साथ साथ थ्री एंड फोर लाइन में एनापेस्टिक डायमीटर है। It generally deals with the subject of love. दोस्तों ऑफ रह गया है यहाँ पर, ऑफ आप ऐड कर लेना। Subject of love, sex and romance, comma भी छूट गया है, तो जो छोटी सी मिस्टेक हो गई है इसको आप सही कर लेना। तो लव और सेक्स के बीच में कोमा लगेगा और इसके साथ ऑफ लगेगा। It has the subject, it deals with the subject of love, sex and romance. इसमें जो इसकी थीम मान लीजिए, इसका सब्जेक्ट मान लीजिए, किस विषय पर ये लिखा जाता है, अधिकतर ये जो पांच लाइंस की पोएम होती है, फाइव लाइन का एक स्टैंजा टाइप होता है, तो ये लव के ऊपर, सेक्स एंड सेंसुअलिटी के ऊपर और रोमांस के ऊपर। और आपको एक बात और मैं बता दूं दोस्तों, इस प्रकार की पोएम को, जो ये पोएम है आपकी limerick, इसको टॉयलेट सॉन्ग भी बोलते हैं। याद रख लेना, इसको क्या बोलते हैं, इसको टॉयलेट सॉन्ग के रूप में भी जाना जाता है। आपको बड़ा अजीब सा लग रहा है और कि सर कैसी बात कर रहे हैं टॉयलेट सॉन्ग, ये टॉयलेट सॉन्ग भी कहा जाता है, इसको टॉयलेट सॉन्ग भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि cause of its vulgarity, cause of its, its sexuality, cause of its raciality, तो वो सारी चीज़ें जो इसमें पार्ट आती हैं, चाहे वो रस्टिक, अ, अप्रोच हो या फिर वो रेशियलिटी हो या वो सेक्सुअलिटी हो या फिर, अ, टॉक ऑफ वल्गर लव हो, तो वो सभी इसका पार्ट होती हैं limerick का। और एक ऐसा मतलब, अ, जो टॉपिक हो ऐसा लगता है कि it's meaningless, meaningless है। जैसे कि अरस्तु ने कहा था ना कॉमेडी के बारे में, जब अरस्तु कहते हैं तो किससे वो कहते हैं कि comedy deals with the ridiculous actions of life. जो कॉमेडी है वो हमारे जीवन के जो फूअड़ वाले भाग होते हैं, जो रस्टिक पार्ट होता है, जो रेडिकुलस that is meaningless, उससे पार्ट करती है कॉमेडी। और ये बिल्कुल ही मीनिंगलेस मान लो limerick कॉमेडी का ही पार्ट है, कॉमिक क्योंकि ह्यूमर क्रिएट करता है limerick जो है। और ये इसमें सबसे बड़ी चीज़ क्या है, रफ लैंग्वेज है। और जो स्टैंडर्ड राइटर है ना इंग्लिश में, वो इसको जनरली अवॉइड करते हैं, limerick के यूज़ को अवॉइड करते हैं, क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया टॉयलेट सॉन्ग है एक तरह से, क्योंकि क्यों है टॉयलेट सॉन्ग, इसको क्यों कहा जाता है, वही कारण क्यों जो इसके फीचर्स हैं उस वजह से इसको टॉयलेट सॉन्ग कहा जाता है। इसके साथ साथ दोस्तों the limerick got popularity by Edward Lear. ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी limerick को किसकी वजह से मिली, कौन थे वो ऐसे महानुभाव, कौन थे वो महान लेखक जिन्होंने limerick को पॉपुलैरिटी दिलाई। तो कौन थे वो दोस्तों, एडवर्ड लियर। एडवर्ड लियर थे। और एडवर्ड लियर के वर्क का नाम आप सुनिए, आपको खुद हंसी आ जाएगी, a book of nonsense. A book of nonsense, एक नॉनसेंस वाली किताब। अब जब नॉनसेंस वाली किताब है तो बातें भी कैसी होंगी, नॉनसेंस बातें होंगी ना, वल्गर बातें होंगी, सेक्सुअलिटी की बातें होंगी, तो वही चीज़ है यहाँ पर। तो book of nonsense, more nonsense pictures, It is also the work by Edward Lear, ये भी एडवर्ड लियर का वर्क है। इसके साथ साथ राइम्स एंड बॉटनी, इनमें सभी में आपको limerick का यूज देखने को मिलेगा with its essential features. Edward Lear wrote 212 limericks, यानी कि 212, 212 लिमरिक्स जो थे वो एडवर्ड लियर ने लिखे थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना कितने लिमरिक्स लिखे थे एडवर्ड लियर ने। एडवर्ड लियर ने 212 लिमरिक्स लिखे थे and all those are considered as nonsense literature. और उन सभी लिमरिक्स को क्या माना जाता है? Nonsense literature. अब आप समझ गए होंगे नॉनसेंस लिटरेचर क्यों कहा जाता है। भाई नॉनसेंस है तो नॉनसेंस ही कहा जाएगा ना, किसी नॉनसेंस को आप ये तो कह दोगे नहीं कि ये बहुत इंटेलिजेंट है, तो नॉनसेंस को नॉनसेंस ही कहा जाएगा। लेकिन इस नॉनसेंस में भी कहीं ना कहीं इंटेलिजेंसी छुपी हुई, क्योंकि limerick को लिखने में भी ऐसा नहीं कि आर्ट नहीं चाहिए, आर्ट ऑफ राइटिंग आनी चाहिए। limerick को लिखने में भी एक सेंस ऑफ ह्यूमर होना चाहिए, प्रेजेंटेशन आनी चाहिए, कॉमिक फीचर्स पता होने चाहिए। ये फीचर्स हैं क्योंकि, और आज के वर्तमान समय की बात करें तो आजकल आप देखते होंगे कि काफ़ी मूवीज़ इस प्रकार की आती हैं जहाँ पर बिल्कुल बहुत ज़्यादा अश्लीलता परोसी जाती है। और और तो और छोड़िए, आजकल तो सोशल मीडिया भी, आप बच्चों को फ़ोन हाथ में दे नहीं सकते। क्यों? क्योंकि जब बच्चे उसमें फेसबुक चला लें, यूट्यूब चला लें या फिर कोई भी शॉर्ट वीडियोज़ वो निकाल लें, सब में अश्लीलता परोसी जा रही है। तो ये तो एक वर्क है, पुराना रिटर्न वर्क है limerick, और यहाँ भी इसी प्रकार से जो है एक तरह से हम कह सकते हैं कि सेक्सुअलिटी को दिखाया जा रहा है, दर्शाया जा रहा है limerick के अंदर भी। और that's, that is the cause कि this type of literature is known, known as vulgar literature, और we can also say nonsense literature. और एडवर्ड लियर के लिटरेचर को नॉनसेंस लिटरेचर माना जाता है। 212 limerick उन्होंने लिखे। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में भी रिप्लाई करें। और साथ ही साथ मैं आपसे यही बात कहूँगा, अगर जो आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता हो तो मैं ये चाहता हूँ कि मेरा रिजल्ट आए। लास्ट टाइम भी मैंने आपसे यही कहा था और बेस्ट रिजल्ट यूपी के अंदर दिया हमने, बेस्ट रिजल्ट। बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ यूपी टीजीटी में, पीजीटी में, बहुत अच्छा रिजल्ट आया। इवन टेक्निकल इंग्लिश लेक्चरर में जो शुभांगी का सिलेक्शन होना बहुत बड़े गर्व की बात है। तो ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब आप और हम लोग मिलकर मेहनत करें। और दूसरी बात कि जो भी जिस तरह से भी मैं आपको गाइड कर रहा हूँ आप उसको फॉलो करें। अगर जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप कंप्लीटली, अगर जो आप मेरे से जुड़े तो मेरे से आप तैयारी करें, आप कंप्लीट पैकेज लें, आप रिकॉर्डेड क्लासेस लें, आप नोट्स लें, आप जो मेरी डेली क्लासेस चल रही हैं, सीरीज़ चल, चल रही है मिशन 2022, इसको जारी रखें। कोई भी फिर कंडीशन ऐसी नहीं हो सकती कि आप सफलता ना हासिल करें। आपको सफलता मिलकर रहेगी अगर जो आप इस तरह से चलते हैं, क्योंकि मेरे नोट्स के अकॉर्डिंगली और मेरे कंप्लीटली आप मुझे फॉलो करेंगे तो फिर मुझे रहेगा कि हाँ आपने कंप्लीटली मुझे तैयार किया है, और जब मुझे तैयार किया तो मुझे आपके ऊपर कॉन्फिडेंस रहेगा और आपको मेरे ऊपर रहेगा। और इस चीज़ का जीता जागता परिणाम जो है वो हमारा लास्ट टाइम जो बेस्ट रिजल्ट आया है वो रहा है, और बच्चों ने बहुत गर्व से सर ऊंचा कराया। तो वही चीज़ है, आप भी उन्हीं में से एक बनिए और अपना नाम भी उसी तरह से रोशन कीजिए, अपने सपनों को साकार कीजिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ। It is also known as humorous drinking song. दोस्तों एक नाम तो मैंने आपको बताया था टॉयलेट सॉन्ग, इसके साथ साथ इसको ह्यूमरस ड्रिंकिंग सॉन्ग भी के रूप में भी जाना जाता है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, या उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। limerick क्या है, एक फाइव लाइन की पोएम होती है, फाइव लाइन्स की पोएम होती है। limerick जो है इसकी राइमिंग स्कीम की बात करें तो ए ए बी बी ए इसकी राइमिंग स्कीम होती है। इसमें लाइन नंबर जो लाइन नंबर वन टू फाइव है ये राइम टुगेदर करती हैं और थ्री एंड फोर जो है वो राइम टुगेदर करती हैं। इसमें एनापेस्टिक ट्राइमीटर होता है वन टू एंड फाइव लाइन में, जिसमें थ्री स्ट्रेस होते हैं, और एनापेस्टिक डायमीटर होता है थ्री एंड फोर लाइन में, जिसमें टू स्ट्रेस होते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों इसका जो सब्जेक्ट होता है वो लव, सेक्स और रोमांस का होता है, और ये अक्सर यूज़ किया जाता है कॉमेडीज़ में या कॉमिक प्लेज में। जो limerick है उसको कॉमेडी या कॉमेडी कॉमिक प्लेज में यूज़ किया जाता है, किस चीज़ के लिए, ह्यूमर को क्रिएट करने के लिए। और एक बात और मैं बताना चाहूँगा, जो एडवर्ड लियर के साथ साथ जीबी शाह, जीबी शाह ने भी इसको बहुत अच्छे से यूज़ किया है limerick को अपने वर्क में। The limerick got popularity by Edward Lear. Edward Lear के द्वारा limerick को पॉपुलैरिटी मिली और इनका वर्क जो है a book of nonsense, more nonsense pictures, rhyme and botany जो है ये limerick के बेस्ट एग्जाम्पल्स माने जाते हैं। एडवर्ड लियर ने 212 लिमरिक्स लिखे और सभी के सभी नॉनसेंस LITERATURE की श्रेणी में आते हैं, और इसको limerick को ह्यूमरस ड्रिंकिंग सॉन्ग और ह्यूमरस और एक टॉयलेट सॉन्ग के रूप में भी इसको जाना जाता है। आपने एक मूवी देखी होगी ना, टॉयलेट एक प्रेम कथा, तो बस अब टॉयलेट एक प्रेम कथा की जगह लिख देना टॉयलेट एक सॉन्ग और क्या limerick. तो ये इस तरह से आपका ये limerick पूरा हुआ। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप्स में, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, जहाँ भी आपके पढ़ने का स्टडी ग्रुप आपने बनाया हुआ है वहाँ पर शेयर करें, और इसके साथ साथ कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया भी दें। अगर जो आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। Thank you very much. Your doctor Sachin Goswami.